Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. तो आज की वीडियो में मैं आप सभी को ये डबल बत्ती आप किस प्रकार से बनाएं, पूजा की बाती किस प्रकार से बनाएं, ये सिखाने वाली हूँ। तो ये बनाना बहुत ही आसान है, अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप आसानी से समझ जाएंगे। और पूजा में हमेशा दो बत्ती का यूज़ किया जाता है, तो उसमें बनाने के लिए आपको इसका बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो ये देखिए, ये सारी घर पर बनाई हुई बातियाँ ही हैं। तो ये बातियाँ आप एक बार में ही बहुत सारी बनाकर तैयार करके रख सकते हैं। एक बार अगर आपको बनानी आ जाए तो एवरेज आपको एक बत्ती बनाने में एक मिनट ही लगेगा। तो ये देखिए, ये बाती अब कैसे बनानी है ये हम सीख लेते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको रुई चाहिए। तो अब तो या तो आपको सबसे पहले जो नॉर्मल बाती है वो बनानी होगी, और हमारे यहाँ तो ऐसा ये रोल मिलता है, हम इसी से बनाते हैं। तो ये रोल मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, ये दस पंद्रह रुपए का मिल जाता है, इसमें बहुत सारी बत्तियां बन जाएंगी आपकी। और अगर आपकी यहाँ ये ना मिलता हो तो जितनी साइज़ की आपको बाती बनानी है उससे डबल साइज़ की ये रुई आपको बट लेनी है हाथ से। तो नॉर्मल रुई जैसी हम बत्ती बनाते हैं नॉर्मल रुई की, वो आपको डबल साइज़ की बनानी है। और अगर आप ये ले रहे हैं तो इसमें से डबल साइज़ का आप कट करें तो इस प्रकार से जितनी बाती बनानी है उससे दुगनी हमें रुई लेनी है और फिर उसे इस प्रकार से घुमाते जाना है। तो पूरा ये आपको ऐसे घुमाते जाना है, पहले इसे प्लेन करके। अगर दो लोग हो तो एक इंसान एक पहले एक साइड से पकड़ सकता है और दूसरा व्यक्ति जो है वो ऐसे घुमाते जाए। तो ऐसे आप घुमाते जाएं सबसे पहले। तो एंड तक हम इसे अच्छे से टाइट टाइट बल देकर एकदम अच्छे से घुमा लेंगे। और उसके बाद आपको इनके दोनों जो एंड हैं ये एक साथ मिलाने हैं। इसके बाद इसे आप खोलेंगे धीरे धीरे और फिर ये अपने आप एक, एक दूसरे के ऊपर जो है वो लिपट जाएगा। तो ये देखिए, ये मैंने ऐसे कर दी। तो अब ये हमने बल दिए थे इसलिए ये एक दूसरे के ऊपर लिपट जाएंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। और अब हम वापस से इसे रोटेट करेंगे, यानी जैसे हमने पहले इसमें बल दिए थे सेम उसी तरीके से वापस से बल देंगे। तो ये जो हमारी बत्ती है ये बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगी। और जिधर से आपका मुंह खुला है बत्ती का, उधर से आप थोड़ी सी चोंच की शेप दे दें। तो ये देखिए कितनी अच्छी बत्ती हमारी बनकर तैयार हो गई है। ज़्यादा बल देंगे तो ज़्यादा टाइट बनेगी, थोड़े कम बल देंगे तो थोड़ी ढीली बनेगी। तो कुछ इस प्रकार से ही हम घर पर ये बातियाँ बनाकर तैयार करते हैं पूजा के लिए। और इस प्रकार से अगर आप एक बार बनाने बैठेंगे तो एक घंटे में आपकी कई सारी बातियाँ बनकर तैयार हो जाएगी। सौ बातियाँ बन जाएंगी लगभग, अगर आपको एक बार आदत हो जाएगी। तीन चार बना के देखेंगे तो इजीली आप बना पाएंगे। अब एक साथ कई सारी कैसे बना सकते हैं, तो एक साथ कई सारी बनाने के लिए हमें दो लोग तो लगेंगे ही। तो सेम प्रोसीजर है, आपको क्या करना है, लंबा एक ऐसे, ऐसे जो मैंने रोल लिया है उसमें से मैंने लंबा धागा निकाल लिया है और इसे अब हम हाथ से बटेंगे। तो कुछ इस प्रकार से जैसे हम छोटा वाला बट रहे थे सेम उसी तरीके से हमें बढ़ते जाना है और उसके बाद इसे डबल करेंगे और ये अपने आप फिर ऐसे ये देखिए घूम जाएगी क्योंकि हमने बल लगाए थे। अब इससे हमने ये अपने आप वो हो गई है, घूम घूम गई है। अब हम इसे जैसे हमने पहले डबल फोल्ड करके वापस से इसे बल दिए थे, सेम उसी तरीके से अब हम इसे वापस से बल देंगे और उसके बाद ये जो बड़ी हमारी बत्ती बनकर तैयार हो गई है, अब आप इसे अखंड जोत के लिए यूज़ कर सकते हैं। कोई बड़ा दीपक हो तो बड़ी बत्ती बना सकते हैं। मैं इसमें से छोटी छोटी बत्तियां कट कर लूंगी तो आपकी एक बार में ही तीन चार बत्ती बनकर तैयार हो जाएंगी। तो ये देखिए कई सारी बत्ती बन जाएंगी। तो एक बड़ी बाती में से ही ऐसे कट करके बस इसमें एक वो होती है, अगर आप एक बार में ही तीन चार ऐसे लंबी बत्ती में से कट करेंगे तो जो चोंच है वो नहीं बनेगी, पर उतनी कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी आपकी दस सेकंड में जलने की बजाय बीस सेकंड में जल जाएगी, तो उतना कोई इशू नहीं होगा। आप एक बार में तीन चार भी बना सकते हैं। तो ये देखिए इसको मैंने जो बड़ी बत्ती बनाई थी इसे मैंने चार पार्ट में इक्वल पार्ट में जितनी बत्ती का साइज मुझे चाहिए उसमें फोल्ड कर लिया है और इस प्रकार से कट कर लिया है और हमारी डबल बत्ती बनकर तैयार हो जाएगी। पूजा पाठ में दिए में दो बत्ती लगाना बहुत शुभ माना जाता है और कोशिश करके हमें दो बत्ती ही लगानी चाहिए। आप कई बार नॉर्मल जो नॉर्मल जो बत्तियां होती हैं प्लेन उन्हें भी दो लगा लेते हैं, पर ये वाली बत्तियां जो हैं ये इजी पड़ेगा और जल्दी भी ये प्रज्वलित जल्दी जल जाएंगी। तो कुछ इस प्रकार से आप अपने घर पर अपनी पूजा के लिए बत्ती बना सकते हैं। अगर वीडियो यूज़फुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Sai Khushi creations को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। Thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Thank you. आप मुझे Instagram और Facebook पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही साथ ऐसे और वीडियोस की कई सारी प्लेलिस्ट मेरे चैनल पर है, उन्हें भी आप देखें। Thank you very much. Please like, share and subscribe. Thank you.